नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Dhakad agriculture में। किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सोयाबीन के बारे में। सोयाबीन की पैदावार को किस प्रकार से बढ़ाया जाए, इसके बारे में आज का ये वीडियो बनाया गया है। और आज के इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे प्रोडक्ट के बारे में जानकारी देने वाले हैं जिसके माध्यम से आप अपनी सोयाबीन की पैदावार को काफ़ी हद तक बढ़ा सकते हैं। किसान भाइयों, पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक देखिए और जो किसान भाई हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो उनसे निवेदन रहेगा कि चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करें, साथ ही घंटे के निशान को भी दबाएँ, जिससे कि आपको आगे भी हमारे चैनल के माध्यम से खेतीबाड़ी से संबंधित जानकारी देखने को मिलती रहे। किसान भाइयों, बात करें अगर सोयाबीन के बारे में तो इस समय पर अधिकांश क्षेत्रों में सोयाबीन की फसल 30 से 35 दिन के आसपास हो चुकी है और कुछ ही दिनों बाद सोयाबीन की फसल में फ्लोरिंग स्टेज भी चालू हो जाएगी। तो ऐसे में 30-35 दिन की स्टेज में सोयाबीन की फसल में अगर कुछ ऐसे स्प्रे हम कर देते हैं जिसके माध्यम से फूलों का विस्तार हो, तो ऐसे स्प्रे आपको ज़रूर करना चाहिए। तो इसी कड़ी में आज का ये वीडियो बनाया गया है और जिस प्रोडक्ट के बारे में हम बात करने वाले हैं, सबसे पहले मैं आपको उसी के बारे में जानकारी दे देता हूँ। किसान भाइयों, एग्रो स्टार के द्वारा लॉन्च किया हुआ एक ऐसा प्रोडक्ट जिसका नाम है न्यू फ्लोरोफिक्स। किसान भाइयों, न्यू फ्लोरोफिक्स के अंदर अगर टेक्निकल की बात की जाए तो इसके अंदर technical protein hydrolysate powder form में पाया जाता है, जो कि 80% टीसी फॉर्म में इसके अंदर मौजूद रहता है। किसान भाइयों, अगर इसकी बात की जाए तो ये एक प्रकार का प्रोटीन होता है जो सोयाबीन की रुकी हुई ग्रोथ को भी बढ़ाता है, साथ ही साथ फूलों का ज़्यादा से ज़्यादा भराव करता है, फूल झड़ने की समस्या को रोकता है, फल झड़ने की समस्या को रोकता है। किसान भाइयों, अगर आप न्यू फ्लोरोफिक्स का उपयोग अपनी सोयाबीन की फसल में करते हैं तो आपको इसके काफ़ी अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे। आपका जो अंत में आपकी जो पैदावार निकलेगी, जब आप अपनी फसल की हार्वेस्टिंग करेंगे तो उस समय पर आपको बहुत ही फ़र्क देखने को मिलेगा। जो आपकी फसल होगी उसकी उच्च गुणवत्ता वाली आपकी फसल होगी और सीधे सीधे शब्दों में कहा जाए तो पैदावार बढ़ाने वाला बहुत ही शानदार प्रोडक्ट यह बनाया गया है। अब किसान भाइयों, इसका उपयोग किस प्रकार से करना है, कितनी मात्रा में करना है, इसके बारे में अगर बात की जाए तो किसान भाइयों, इसको आप स्प्रे के माध्यम से अपनी सोयाबीन की फसल में यूज कर सकते हैं। किसी भी कीटनाशक या फिर फंगिसाइड के साथ में आप इस पाउडर को मिलाकर स्प्रे कर सकते हैं। अब अगर इसकी मात्रा के बारे में बात की जाए तो इसकी मात्रा आप 25 ग्राम प्रति 15 लीटर पंप में कर सकते हैं और एकड़ के हिसाब से बात की जाए तो पर एकड़ आप 250 ग्राम इसका यूज कर सकते हैं। किसान भाइयों, अब बात करें अगर इस प्रोडक्ट को ख़रीदने की तो आप इसको कई प्रकार से खरीद सकते हैं, जिसमें पहला ऑप्शन आपको मिलेगा, आप प्ले स्टोर पर जाइए और प्ले स्टोर पर एग्रो स्टार नाम से एप्लीकेशन आता है, उसको आप डाउनलोड कीजिए। वहाँ पर आपको इस प्रोडक्ट को ख़रीदने से लेकर इसकी पूरी डिटेल के साथ में जानकारी मिल जाएगी। तो आप प्ले स्टोर पर जाकर एग्रो स्टार ऐप डाउनलोड करें, वहाँ से आप इस प्रोडक्ट को डायरेक्टली खरीद सकते हैं। इसके अलावा दूसरा ऑप्शन यह है कि जो आप जो स्क्रीन पर आपको जो नंबर दिखाई दे रहे हैं, इन नंबरों पर आप कांटेक्ट करके इस प्रोडक्ट को घर बैठे भी मंगवा सकते हैं।
तीसरा ऑप्शन यह रहेगा कि जो भी आ, आपके आसपास के एरिया में जो लाल दुकान आपको दिखाई देती है एग्रो स्टार के नाम से, उस दुकान पर बहुत ही आसानी के साथ में इसको आप खरीद सकते हैं। किसान भाइयों, एग्रो स्टार ऐप डाउनलोड करने के लिए आप प्ले स्टोर पर भी जा सकते हैं या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। किसान भाइयों, अगर आप इस प्रोडक्ट का यूज अपनी फसल में करते हैं तो आपको इसके काफ़ी शानदार रिजल्ट दिखाई देंगे। तो अगर आप सोयाबीन की पैदावार बढ़ाना चाहते हैं तो इसका उपयोग अपनी सोयाबीन की फसल में एक बार ज़रूर करें। किसान भाइयों, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।